YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
महाभारत में धृतराष्ट्र का किरदार निभाने वाली गिरिजा सिंह ने Khabrain Abhi Tak से खास बातचीत की है। गिरिजा सिंह ने जहां अपने रोल और अपनी जिंदगी के बारे में बताया, तो वहीं हरियाणवी फिल्म इंडस्ट्री में बॉलीवुड के स्तर की फिल्में बनाने की भी बात कही।
महाभारत तो आपने देखी होगी और महाभारत देखते देखते अगर आप सबसे ज्यादा प्रभावित हुए होंगे तो वो महाभारत के किरदारों से हुए होंगे। तो आज हमारे साथ महाभारत के एक ऐसे किरदार मौजूद हैं, ऐसे अभिनेता मौजूद हैं जिन्होंने धृतराष्ट्र का किरदार उस महाभारत में निभाया था। लोग जानना चाहेंगे कि 26 साल की उम्र में आपने धृतराष्ट्र का किरदार किस तरह से निभाया, कभी सोचा था कि आप इस तरह से इंसाफ कर पाएंगे उस किरदार के साथ?
आ, सोचा तो नहीं था। इनफैक्ट 26 <clears throat> साल की उम्र में वो जब काम मुझे सौंपा गया और वो रोल मुझे सौंपा गया तो बहुत ही चैलेंजिंग और बहुत ही जिम्मेदारी का काम था। तो मैंने भी उसमें पूरी मेहनत की, कोशिश की कि ये काम, ये रोल ऐसा हो ताकि मैं इसको जस्टिफाई कर सकूं। मेरे ख्याल से अच्छा ही हुआ क्योंकि सब लोगों ने बहुत सराहा, एंजॉय किया। So I think that was a very challenging part.
लेकिन सर उसके बाद जो कैरेक्टर्स आए आपकी लाइफ में एज अ एक्टर, वो कितने डिफरेंट थे? क्या वो भी चुनौतीपूर्ण ही थे या आसान लगे इससे ज्यादा, धृतराष्ट्र के कैरेक्टर से ज्यादा?
हाँ, ऑफ कोर्स और भी कैरेक्टर्स मैंने किए, जैसे उसके बाद एक सीरियल आया था अलिफ लैला। अलिफ लैला में जो सेंट्रल कैरेक्टर था प्रिंस शहरयार का, वो भी बहुत बड़ा अच्छा और इंटरेस्टिंग कैरेक्टर था। I did that, I enjoyed that.
Ji.
And उसके बाद टेलीविज़न बहुत कम किया, फिल्में ज़्यादा की। तो अभी रिसेंटली एक सीरियल आता था उतरन, तो उतरन में मैंने एक कैरेक्टर किया था अगर्थ मामा का, which was very interesting character again, जो मैंने किया और मुझे अच्छा लगा।
उतरन।
It was a good serial.
तो एक अहम बात यह भी है कि आपने हरियाणवी मूवीज की बात की कि एक फिल्म में आपने काम कर रखा, लेकिन आज हम जानते हैं कि हाशिए पर जा चुका है हरियाणा में जो मूवीज का एक प्लान कहे तो कोशिश करी हरियाणा सरकार, लेकिन उसके बावजूद भी उत्थान क्यों नहीं हो रहा है?
कोशिश में इंसान अक्सर कामयाब होता है, ये मैंने सुना भी है और एक्सपीरियंस भी किया है। अगर हरियाणा सरकार या मेरे ख्याल से they are in the process of you know giving good boost to the Haryanvi film industry, which is a very good effort, कर भी रहे हैं और मेरे ख्याल से जल्दी ही कुछ वो uh, काफ़ी प्रोत्साहित करेंगे हम जैसे आर्टिस्ट को, प्रोड्यूसर्स को, डायरेक्टर को कि हरियाणवी भाषा में हरियाणवी अच्छी फिल्में बने और एंटरटेनमेंट भी करें और थोड़ा सा सोशल इशू को भी साथ में लेकर
क्योंकि सर हरियाणा वासी हैं वो भी कहते हैं कि हमारे यहाँ की स्टोरीज लेकर बॉलीवुड करोड़ों रुपए कमाता है, हम क्यों पीछे रह जाते हैं?
मैं कोशिश कर रहा हूँ एक या दो हरियाणवी फिल्में बनाने की और मैं कोशिश करूंगा कि इतनी अच्छी हो कि वो बॉलीवुड एट पार हो।